हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक और जॉब नोटिफिकेशन लेके आ गया हूं जो कि आपके हिमाचल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट यानी कि H P P P W D department में निकली है। जैसा कि इसमें आप देख पा रहे हैं, इसकी जो फॉर्म फिल करने की डेट है वो आपकी रखी गई है। जो ट्राइबल एरिया रहने वाले हैं वो पंद्रह दो तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और जो नॉन ट्राइबल एरियाज़ हैं वो पाँच फरवरी दो हज़ार चौबीस तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप इसे भर सकते हो। कौन कौन से पद इसमें निकले हैं इसमें हम आपको बता दें, जो ये भर्ती निकली है आपके पर्सनल विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी जो कैंडिडेट रहते हैं उनके लिए ये पोस्ट निकली है। जैसा कि इसमें आप देख रहे हैं कि बोनोफाइड बोनोफाइड जो भी हिमाचली है वही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपका जो डिसेबिलिटी होनी चाहिए वो मिनिमम जो रखी गई है फोर्टी परसेंट आपकी डिसेबिलिटी डिसेबिलिटी यदि आपकी है तो तभी आपको इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको पता है कि जो मेडिकल ऑफिसर्स का होता है उनका बोर्ड जो बैठता है वहाँ से आपको ये सर्टिफिकेट मिलता है। फोर्टी यदि वो आपको मेंशन करते हैं कि फोर्टी परसेंट से ज़्यादा आप डिसेबिलिटी हो तो आप इसका बेनिफिट आपको मिलता है। जैसा कि इसमें आप देख सकते हैं कि कौन कौन से पद इसमें रहने वाले हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी जो है इसमें आपके ट्वेंटी नाइन पोस्टों पर होने जा रही है, जो कि क्लास थ्री और आठ पोस्टों में क्लास फोर पर ये भर्ती होने जा रही है। और कौन कौन से पद इसमें निकले हैं आगे मैं आपको इसमें बताऊंगा। जैसा कि इसमें आप देख पा रहे हैं, designation of post, physically requirement, job involve visual accuracy, frequently movement, walking. आप देख सकते हैं कि जो पहली पोस्ट इसमें रहने वाली है वो है जूनियर इंजीनियर की, जो कि सिविल की रहने वाली है। नौ पोस्ट है। आप देख सकते हैं कि डीफ हार्ड और हेयरिंग के लिए तीन पोस्टें हैं और जो स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी है, मेंटल इलनेस, उनके लिए तीन पोस्ट हैं और मल्टीपल डिसेबिलिटी इन्वॉल्विंग उनके लिए तीन पोस्टें हैं। इस प्रकार आप देखते हैं कि सिविल में नौ पोस्टें आपकी फिल होने जा रही है और जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल में आपकी दो पोस्टें हैं, जिसमें कि लो विजन के लिए एक है और डीफ हार्ड और हियरिंग के लिए एक है। और इसी प्रकार से जूनियर ड्राफ्ट्समैन की चार पोस्टें आपकी रहने वाली है, जिसमें कि आपके डीफ हार्ड हियरिंग की एक है और one arm and one leg जिसका डिसेबिलिटी है तो उन्हें एक, और आपके पास मल्टीपल डिसेबिलिटी के लिए एक है। और जे ओ I T के सबसे ज़्यादा बारह पोस्ट इसमें फिल होने वाली है, जिसमें कि ब्लाइंड लो विजन के लिए तीन पोस्टें हैं और डीप जो हार्ड हियरिंग है उनके लिए तीन पोस्टें हैं। One arm and both arm जिनका ये डैमेज्ड है उनके लिए तीन पोस्टें हैं। और उसके बाद आपके पास जो लर्निंग डिसेबिलिटी है, मेंटल इलनेस, उनके लिए तीन पोस्टें हैं। आप देख सकते हैं कि स्टेनोटाइपिस्ट की, की इसमें दो पोस्ट हैं जो कि डीप हार्ड हियरिंग के लिए रहेंगी और एक one arm and one leg both leg यदि किसी का डैमेज है तो एक पोस्ट उनके लिए रहने वाली है। तो ग्रुप सी में जैसे कि पी एन की आपके पास तीन पोस्ट हैं जिसमें कि एक डीफ हार्ड और हियरिंग की एक है और वन लेग वन आर्म जिसका डैमेज है उनके लिए एक है और आपके पास मेंटल इलनेस वाल के लिए एक है और चौकीदार की आपके पास पाँच पोस्ट है जिसमें कि लो विजन के लिए दो और डीफ हार्ड और हियरिंग के लिए एक, one arm and one leg जिसका डिफेक्टेड है उनके लिए एक है और मेंटल इलनेस लर्निंग डिसेबिलिटी के लिए एक है। तो इस प्रकार से ही आपकी पोस्ट रहने वाली है। और यहाँ पर उन्होंने मिनिमम क्वालिफिकेशन भी आपको बताई है कि आपकी इसके लिए क्या चाहिए। तो जूनियर इंजीनियर के लिए आपके पास आपको पता है कि आपके पास जो है सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री होनी चाहिए। जैसा कि इसमें बताया है कि must possess the three year regular diploma और डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग। तो आपके पास डिप्लोमा या डिग्री में से कोई भी चलेगा, वो आपके पास होना चाहिए। और जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल के लिए भी आपके पास डिग्री या डिप्लोमा मैकेनिकल में होना चाहिए। और डिजायरेबल में कस्टम मैनर का आपको हिमाचल का पता होना चाहिए। जूनियर ड्राफ्टमैन के लिए आपके पास मैट्रिकुलेशन और its equivalent from recognise board आपके पास जो है मैट्रिक होनी चाहिए। और आप देख सकते हैं कि एटलीस्ट आपके पास सिविल इंजीनियरिंग का ड्राउट्समैन का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए, तभी आप ड्राउट्समैन के लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके बाद आपके पास JOA IT, आपके JOA IT के लिए आपके पास सिंपल प्लस टू होनी चाहिए। यदि आपके पास प्लस टू है तो आप इसके, इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। यदि आपके पास मैट्रिक है और उसके साथ आपने आईटीआई यानी कि इसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में की है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और आपके पास जो है थर्टी वर्ड पर मिनट इंग्लिश में आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए और हिंदी में पच्चीस वर्ड पर मिनट आपके पास होनी चाहिए, तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। और स्टेनोटाइपिस्ट के लिए आपके पास टेन प्लस टू आपके पास होनी चाहिए। और उसके अलावा आपके जो स्टेनोटाइपिस्ट की स्पीड रहती है सिक्सटी वर्ड पर मिनट आपके पास हिंदी इंग्लिश में होनी चाहिए, तो आप ये आपके पास होनी चाहिए। पीएन के लिए आपको पता है कि आपके पास मैट्रिक होनी चाहिए, मैट्रिक आपके पास यदि है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। चौकीदार के लिए आपके पास एट्थ पास होने चाहिए, should be a middle pass और equivalent from the recognise board of school education, यानी कि यदि आपके पास एट्थ है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि पे लेवल भी यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया है कि जूनियर इंजीनियर को पे मैट्रिक्स का सिक्सटी परसेंट दिया जाएगा, जो कि तेईस हज़ार एक सौ रुपये सैलरी आपकी कॉन्ट्रैक्ट पीरियड में रहेगी। और जूनियर ड्राफ्टमैन को जो सैलरी दी जाएगी वो पंद्रह हज़ार तीन सौ साठ रुपये कॉन्ट्रैक्ट पीरियड में दी जाएगी दो साल तक। और JOA IT को बारह हज़ार तीन सौ साठ रुपये आपको कॉन्ट्रैक्ट पीरियड में दिए जाएंगे। और स्टेनोटाइपिस्ट को बारह हज़ार सात सौ अस्सी रुपये कॉन्ट्रैक्ट पीरियड में दिए जाएंगे, ऐसा आप दे सकते हैं। और पीएन के लिए जो कि डेली बेसिस पर है, जो कि आपके लगभग तीन सौ पचहत्तर रुपये दिन रहता है, जो कि नौ से दस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिल जाएगी। तो आपकी एज यहाँ मेंशन की है, तो आपकी जो एज है वो होनी चाहिए अठारह से पैंतालीस साल के बीच में, तो यदि आप हो तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और वेटेज ऑफ मार्क्स जिसमें बताए गए हैं कि आपको किस किस प्रकार से मार्क्स दिए जाएंगे।
यहाँ मैक्सिमम मार्क्स ग्रुप सी और डी कैटेगरी की इसमें बताए गए हैं, जैसे कि आपके पीएन और जो चौकीदार रहते हैं उसके लिए डायरेक्ट आपका सिलेक्शन होगा, आप इसमें दे सकते हैं। और एप्लीकेशन फॉर्म इन्होंने यहाँ मेंशन किया है, आपको जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके जो है यहाँ पर इन्होंने कहा है कि पाँच दो दो हज़ार चौबीस तक जो नॉन ट्राइबल एरिया है उनके लिए रहेगा और ट्राइबल एरिया के लिए आप पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस तक अप्लाई कर सकते हैं। तो आप जब भी आप फॉर्म भर रहे हो तो आप यहाँ पर इन्होंने कहा है कि envelope containing application form should be superscripted as follow. तो आपको जो एप्लीकेशन एनवलप में आपको ऊपर बड़े अक्षरों में लिखना होगा कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, उसका नेम आपको यहाँ मेंशन करना होगा। आप देख सकते हो कि इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया है और साथ में आपको ये फॉर्म भी यहाँ मेंशन किया है। इसमें application form the post of, आपको पोस्ट यहाँ लिखनी है और आपका पासपोर्ट साइज फ़ोटो यहाँ चिपकाना है और अपना नेम कैपिटल अक्षर में यहाँ पर आपको लिखना है। उसके साथ आपको सारे रेलेवेंट डॉक्यूमेंट साथ यहाँ अटैच करने होंगे। और आप जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट आप यहाँ बताया गया है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर अटैच कर रहे हो, वो सभी आपको अटैच करने होंगे। तो ये नोटिफिकेशन मैं आज आपको लेकर आ गया था। आज की नोटिफिकेशन आपको किस प्रकार की लगी, आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल Competitive Exam से जुड़ सकते हो। धन्यवाद।